आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन है हमारे पास x square minus x y plus y square equal to seven, x power four plus x square y square plus y power four equal to one thirty three, then x comma y is clear. यहाँ पे देखें आपके पास एक इक्वेशन तो गिवन है x square minus x y plus y square equal to seven, ठीक है। एंड सेकेंड इक्वेशन गिवन है हमारे पास x power four plus x square y square plus y power four equal to one thirty three, ठीक है। ये जो सेकेंड इक्वेशन आपके पास चल रही है ना, ये इसका एल एच एस पार्ट जो है इसका फैक्टर कर सकते हैं हम। ये वैल्यू होती है हमारे पास x square minus x y plus y square into x square plus x y plus y square. ये इसके फैक्टर हुआ करते हैं, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे आपके पास वापस यही वैल्यू आएगी, क्लियर। तो ये इक्वल चल रहा है हमारे पास किसके इक्वल, वन थर्टी थ्री के इक्वल। तो अब यहाँ से आपके पास देखें x square minus x y plus y square की वैल्यू तो गिवन है आपको, तो ये तो सेवन हो गया, और साथ में कितना x square plus x y plus y square equal to one thirty three. तो वन थर्टी थ्री में अगर मैं सेवन से डिवाइड करूँगा तो नाइन आएगा, तो x square plus x y plus y square की वैल्यू आ रही है हमारे पास नाइनटीन है ना, नाइन नहीं नाइनटीन आएगा, क्लियर। नाइन टाइम में तो आपके पास सिक्सटी थ्री पे ले जाएगा, सेवन इंटू नाइन करूँगा तो सिक्सटी थ्री ले जाएगा, ठीक है। तो ये आ रहा हमारे पास one thirty three upon seven करूँगा तो नाइनटीन आएगा, ठीक है। ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करते हैं सेवन को तो वन फोर्टी आता है, तो वन फोर्टी से सेवन तो कम चल रहा है तो नाइनटीन आएगा आपके पास, क्लियर। अब देखें यहाँ से हमको क्या करना है, हमको तो एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड करनी है। तो एक इक्वेशन तो आपके पास ये जो फर्स्ट इक्वेशन जो गिवन थी और एक ये जो सेकंड इक्वेशन है, इन दोनों को हम सॉल्व करते हैं। तो एक बार तो हम क्या करते हैं, इन दोनों को सम कर लेते हैं, तो एक्स वाई जो है आपके पास वो एलिमिनेट हो जाएगा मल्टीप्लीकेशन वाला, तो फर्स्ट प्लस सेकेंड है ना, इक्वेशन वन और सेकंड ऐड किया आपने, तो एल एच एस में एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर का डबल हो जाएगा, माइनस एक्स वाई और प्लस एक्स वाई तो कैंसिल हो जाएगा, और आर एच एस की बात करें ऐड करेंगे तो यहाँ सेवन है और यहाँ नाइनटीन है, तो ये होगा आपके पास ट्वेंटी सिक्स। तो x square plus y square की वैल्यू आ रही है हमारे पास थर्टीन। और अदर साइड क्या किया हमने, माइनस कर लेते हैं हम, इक्वेशन सेकंड में इक्वेशन वन को माइनस कर लेते हैं, तो सेकंड में से फर्स्ट माइनस करेंगे तो एल एच एस में x square y square cancel हो जाएगा और एक्स वाई कैसा हो जाएगा, डबल हो जाएगा, टू एक्स वाई हो जाएगा। आर एच एस में नाइनटीन माइनस सेवन करेंगे, ठीक है, तो नाइनटीन माइनस सेवन अगर आप करते हैं तो आपके पास ट्वेल्व रहेगा, तो एक्स इंटू वाई की वैल्यू आएगी हमारे पास सिक्स। ये दो इक्वेशन हमारे पास आ रही है। अब यहाँ से हमको क्या करना है, एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड करनी है। तो एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड करनी है तो हम क्या करते हैं, किसी भी एक वेरिएबल को किसी एक इक्वेशन से फाइंड करके दूसरे में पुट कर देते हैं। तो ये सेकंड वाले से मैंने वाई की वैल्यू फाइंड की, तो वाई की वैल्यू आ रही है सिक्स बाई एक्स, इसको मैं पुट कर देता हूँ यहाँ पे इस इक्वेशन में। तो वाई बाई एक्स यहाँ पुट करोगे तो आपके पास सिक्स बाई एक्स है ना, वाई की वैल्यू आ रही है सिक्स बाई एक्स, यहाँ पुट करोगे तो x square plus six by x का होल स्क्वायर।
equal to thirteen. Clear? LCM ले लें तो एलसीएम लेंगे तो x power four plus thirty six और डिनोमिनेटर का जो एक्स स्क्वायर वो आर एच एस में ले जाता हूँ मैं तो thirteen x square. Clear? Denominator का जो एक्स स्क्वायर है वो आर एच एस में लेके गए तो थर्टीन एक्स स्क्वायर हो गया। तो इक्वेशन बन रही है हमारे पास ये x power four minus thirteen x square plus thirty six equal to zero. Clear? इसको आगे सोल्व करते हैं तो एक्स पावर फोर थर्टीन को ब्रेक कर लेते हैं माइनस नाइन एक्स स्क्वायर और माइनस फोर एक्स स्क्वायर में, प्लस थर्टी सिक्स चल ही रहा। फर्स्ट टू टर्म में से अगर हम बात करें तो फर्स्ट टू टर्म में हमारे पास एक्स स्क्वायर कॉमन आ रहा है, तो रिमेनिंग पार्ट है एक्स स्क्वायर माइनस नाइन और लास्ट टू टर्म्स में से हमारे पास माइनस फोर कॉमन लेंगे तब जाके एक्स स्क्वायर माइनस नाइन बचेगा। क्लियर? अब देखें दोनों में से आपके पास क्या कॉमन आया है, दोनों में से कॉमन आ रहा है एक्स स्क्वायर माइनस नाइन, तो remaining part x square minus four equal to zero. दोनों फैक्टर्स को आप क्या करेंगे, one by one zero put करेंगे, तो एक्स स्क्वायर माइनस नाइन को अगर मैं जीरो पुट करता हूँ, है ना, और एक अदर साइड हम क्या करते हैं एक्स स्क्वायर माइनस फोर को भी जीरो पुट करते हैं, तो इधर तो वैल्यू आती है एक्स की प्लस माइनस थ्री, है ना, स्क्वायर रूट लेंगे नाइन का तो क्या आएगा, प्लस माइनस थ्री आएगा, और अदर साइड आपके पास एक्स की वैल्यू क्या आएगी यहाँ पे, फोर का स्क्वायर रूट लेंगे तो प्लस टू और माइनस टू आएगा। तो एक्स की चार वैल्यूज आ रही है, इन चारों के करस्पॉन्डिंग हम क्या करते हैं वाई फाइंड कर लेते हैं। और कहाँ से फाइंड करेंगे देखें, यहाँ पे आपके पास क्या था y equal to six by x था, तो y equal to six by x आपके पास चल रहा है, है ना, one by one x put करें उसके करस्पॉन्डिंग y फाइंड कर लें। तो देखें जब आपके पास x थ्री है, है ना, तो थ्री पुट करूँगा तो सिक्स बाई थ्री कितना आएगा, टू आएगा। माइनस थ्री के करस्पॉन्डिंग देखें माइनस थ्री पुट करूँगा तो माइनस थ्री आए, माइनस टू आएगा y, ठीक है। फिर x आप टू पुट करेंगे तो सिक्स बाई टू थ्री आएगा y, और लास्ट आपके पास x अगर आप माइनस टू पुट करेंगे तो y की वैल्यू माइनस थ्री आएगी, तो minus two comma minus three. Clear? अब देख लें आपके पास ये x और y की वैल्यूज़ है, है ना, यही आंसर है आपके पास। तो ऑप्शंस में से चेक कर लें इसमें, फर्स्ट ऑप्शन में है टू कोमा थ्री, तो टू कोमा थ्री है आपके पास, ठीक है। सेकंड है minus two comma minus three, ये भी आपके पास है minus two comma minus three. Third है थ्री बाई टू या थ्री कोमा टू, तो थ्री कोमा टू भी आ रहा है आपके पास। और लास्ट ऑप्शन है minus three comma minus two, तो ये भी आपके पास आ रहा है। इसका मतलब यहाँ पे अगर हम बात करें तो option number one, two, three and four all are options या all options are correct options.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।